हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel sarkari naukri daily post में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं शिक्षा विभाग के अंतर्गत निकलने वाली भर्ती के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको 11,000 से भी ज़्यादा पोस्ट देखने को मिल जाएगी, जिसमें physical education teacher, TGT arts, science, Hindi teacher, Sanskrit teacher और तेलुगु टीचर शामिल हैं, जिसके लिए आपके पास ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा बीएड या एमएड भी होना चाहिए। अगर आपकी एज 21 वर्ष कंप्लीट हो चुकी है तो आप इन पदों पर आवेदन कर सकते हैं, जिसे आपको ऑनलाइन के माध्यम से 31 जनवरी 2022 तक आवेदन कर लेना है। आगे इस वीडियो में पूरी डिटेल जानकारी आपको बताऊंगा, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे आपको sarkari naukri से रिलेटेड वीडियो की अप टू डेट जानकारी समय पर मिलती रहे और समय रहते आप आवेदन कर पाएंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यह वैकेंसी Odisha teacher recruitment 2022 के अंतर्गत डायरेक्टरेट ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन के माध्यम से विभिन्न TGT यानी कि ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर पदों पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जिसके लिए इच्छुक एवं पात्र उम्मीदवार 3 जनवरी 2022 से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको इनके official website dseodisha.in के माध्यम से मिल जाएगी, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां से भी नोटिफिकेशन download कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि किस पद के लिए कितनी पोस्ट निकाली गई है। तो टोटल पोस्ट की बात करूं तो यहां पर 11,400 से भी ज़्यादा पोस्ट निकाली गई है, जिसमें टीजीटी आर्ट्स की बात करें तो 3,308 पोस्ट है। वहीं पर साइंस की बात करें तो 2,370 है। टीजीटी साइंस यानी कि सीबीजेड के माध्यम से 1,544 पोस्ट है। हिंदी टीचर की बात करें तो 1,753 पोस्ट है। वहीं संस्कृत टीचर की बात करें तो 1188 पोस्ट हैं और तेलुगु टीचर के लिए 22 पोस्ट हैं। यहाँ पर फिजिकल एजुकेशन टीचर भी पद यहाँ पर फिजिकल एजुकेशन टीचर भी शामिल हैं, जिसमें आपको 1218 पोस्ट देखने को मिल जाएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं इनके क्वालिफिकेशन की, यानी कि इनकी क्या एलिजिबिलिटी रखी गई है। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड होंगे संबंधित पोस्ट के अनुसार उनके पास बैचलर की डिग्री होनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास बीएड या एमएड की डिग्री होनी चाहिए, वो भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से। चलिए अब बात कर लेते हैं इनकी एज लिमिट की। तो इन पदों पर आवेदन करने के लिए कम से कम आवेदक की आयु 21 वर्ष होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा 32 वर्ष तक होना चाहिए, जिसकी एज काउंटिंग जो है 1 जनवरी 2021 से की जाएगी, जिसका डिटेल आप इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन से चेकआउट कर सकते हैं। अब बात करते हैं इनके इम्पोर्टेंट डेट की। यहाँ पर देख सकते हैं आप इनकी नोटिफिकेशन जो है 24 दिसंबर 2021 को रिलीज हो चुकी है, जिसे ऑनलाइन के माध्यम से आप 3 जनवरी 2022 से स्टार्ट कर सकते हैं। जिसके लास्ट डेट की बात करें तो 31 जनवरी 2022 रखी गई है और इसका जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन का जो शेड्यूल है वो मार्च जनवरी फर्स्ट वीक में की जा सकती है। इसके एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए आपको यहाँ पर छः सौ रुपये पे करना होगा, वहीं पर एस सी, एस टी और पी डब्ल्यू डी के लिए चार सौ रुपये रखी गई है। चलिए बात कर लेते हैं इनके सैलरी की। तो यहाँ पर TGT यानी कि जो हिंदी टीचर, संस्कृत टीचर और तेलुगु टीचर होंगे उनको पच्चीस हज़ार तीन सौ रुपये देने का प्रावधान किया गया है। वहीं पर पीईटी जो फिजिकल टीचर होंगे उनको पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ दी जाएगी। चलिए बात कर लेते हैं इन पदों पर आवेदन कैसे करेंगे। तो आवेदन करने के लिए आपको इनके official website पर जाना होगा। वहां पर आपको अपनी पूरी डिटेल, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, इसके अलावा अपने जो विभिन्न डॉक्यूमेंट्स होंगे उनको स्कैन करके अपलोड करना है। फॉर्म फिल करने के बाद आपको पूरी डिटेल चेक करना है, उसके बाद ही आप सबमिट करिएगा। चलिए बात कर लेते हैं इनके एग्जाम पैटर्न की। तो चलिए बात कर लेते हैं इनके एग्जाम पैटर्न की। तो इसमें आपको दो पेपर देना होगा। जो पेपर फर्स्ट होगा उसमें 90 क्वेश्चन होंगे और 90 अंक का दिया जाएगा। वहीं पर सेकेंड पेपर की बात करें तो आपको 60 क्वेश्चन 60 नंबर का दिया जाएगा, जिसे आपको 150 मिनट में कंप्लीट करना है। वहीं पर क्वेश्चन पेपर की बात करें तो ऑब्जेक्टिव टाइप के मल्टीपल क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें पर क्वेश्चन के हिसाब से एक नंबर रखी गई है। अगर आप गलत आंसर करते हैं तो यहाँ पर पॉइंट टू फाइव का यानी कि एक चौथाई नंबर आपका काटा जाएगा। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान रखा गया है। चलिए बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे यानी कि संबंधित पोस्ट अनुसार उनकी क्वालिफिकेशन होगी तो उन्हें कंप्यूटर बेस्ड आधारित जो एग्जाम लिए जाएंगे उसके लिए उन्हें बुलाया जाएगा। उसके बाद उनकी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की जाएगी। TGT टीचर एग्जाम की बात करें तो मार्च 2022 के फर्स्ट वीक में की जा सकती है, जिसका सिलेबस आपको इनके official website से चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों, इस Job Vacancy की नोटिफिकेशन download करने के लिए आप इनके official website पे जा सकते हैं, जिसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां से भी download कर सकते हैं, जिसके official website का लिंक और PDF फाइल का लिंक टेलीग्राम चैनल पे भी मिल जाएगा और आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो दोस्तों, यह रही Odisha Teacher Recruitment 2022 की ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पूरी जानकारी। दोस्तों, अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, कुछ डाउट हो तो कमेंट करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा ताकि उन्हें भी एक अच्छा रोजगार पाने का मौका मिल सके। और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि sarkari naukri से रिलेटेड जितनी ऑफिशियल नोटिफिकेशन होती है सभी जानकारी हम अपने यूट्यूब चैनल पर पोस्ट करते हैं, या आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहाँ से भी नोटिफिकेशन चेकआउट कर सकते हैं। जॉब से रिलेटेड जितने भी PDF फाइल होते हैं हम अपने टेलीग्राम चैनल पर डेली पोस्ट करते हैं, तो वहां जाकर आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।